दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्त, आज हम बात करने वाले हैं कि ये सिलाई मशीन में जो धागा का प्रॉब्लम होते हैं, किस कारण से वो धागा जो छोड़ते हैं सिलाई करने में, उसी पर आज हम बात करने वाले हैं। तो आपको हम डिटेल से बताएंगे किस कारण से धागा में प्रॉब्लम आते हैं, जो कि अंदर का सिलाई और बाहर का सिलाई करने में जो भी प्रॉब्लम आते हैं उसको सॉल्व करके आपको आज हम बताएंगे। तो आपको हम सबसे पहले ये दिखाते ऐसा प्रॉब्लम आते हैं अक्सर, तो इसीलिए कभी भी ऐसा नहीं करें, नहीं तो आपको साथ ऐसा ही आते रहेंगे प्रॉब्लम। एक बार सेटिंग करने के बाद कभी भी आप ना तो बाबिन के साथ करें, ना तो यहाँ पे इसको ज़्यादा रोटेट करते रहे। रोटेट करने में ऐसा ही प्रॉब्लम आते हैं अक्सर, तो इसके लिए आपको मेंटेनेंस करके रखना पड़ेगा गाइज इसमें हर वक्त, अगर आप न्यू है तो। इसीलिए आप जब भी यूज़ करेंगे तो आप इसके साथ कभी भी छेड़छाड़ ना करें। जितना भी ये सेटिंग किया हुआ रहता है, जो कि जहाँ से आप बाय करते हैं या जो भी सिलाई करने के लिए आपको जो भी फर्स्ट बार ये सेटिंग करके देते हैं, तो इसके साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करेंगे। नहीं तो अक्सर ये क्या होता है कि ये जो धागा जहाँ से ये सेटिंग करके जैसे भी ये सिलाई करते हैं, तो यहाँ पे अगर थोड़ा सा इसको ये घुमाएंगे तो ये आने में धागा जो है बहुत फास्ट यहाँ से निकलने लगता है, जिस कारण से यहाँ सिलाई करने में अक्सर जो जो आप जहाँ पे प्रॉब्लम आते हैं, तो आपको हम बेबिन खोल के दिखाते हैं कि आपको करना क्या है। बेबिन में प्रॉब्लम आते रहते हैं। ये जो अभी आप देख रहे हैं इसमें क्या सेटिंग करना है, क्या आपको छेड़छाड़ नहीं हुआ है, तो आपको अक्सर ये प्रॉब्लम से ये जो अंदर का जो प्रॉब्लम होता है सिलाई करने में, वो अक्सर आपको समझ नहीं आ पाते, जिस कारण से अगर आप थोड़ा सा भी इसके साथ छेड़छाड़ ज़्यादा होंगे जो कि वो सॉल्व नहीं हो पाएंगे आपसे।
ज़्यादा करेंगे।
तो इसलिए कभी भी ये जो सेटिंग किया हुआ रहता है, जहाँ से ये आपको जो बाय करते हैं, मशीन बाय करते वक्त आप इसमें छेड़ करेंगे तो ये आपके लिए बेस्ट रहेंगे, क्योंकि अगर आप इसमें थोड़ा सा भी इसको रोटेट करते हैं इस बेबिन को, तो आपको फिर से ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएंगे, क्योंकि इसमें जो ये धागा निकलने का जो इसका जरिया होता है वो थोड़ा सा भी प्रॉब्लम के कारण ये ज़्यादा और कम मात्रा में इसमें टाइट होने के कारण बेबिन में थोड़ा सा इधर उधर करेंगे तो आपका जो सिलाई होंगे वो भी आपको हम उपाय बता देते हैं कि आप कैसे इसका सेटिंग करेंगे ताकि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होंगे।
के लिए प्रॉब्लम।
अगर आप खुद से करना चाहते हैं तब, नहीं तो कभी भी आप खुद से ना करें तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आप न्यू हैं तो। तो इसके लिए सबसे पहले क्या है, इसको बेबिन को आपको आराम से निकाल लेना है। निकालने के बाद इसको करना क्या है, यहाँ से इसी से आपको थोड़ा सा इसको घुमाना है ताकि आप ज़्यादा मात्रा में इसको ना घुमाए, इसलिए आपको प्रॉब्लम आ सकते हैं गाइज। इसीलिए आप थोड़ा सा इसको जहाँ पे सेटिंग करेंगे ताकि आपका जो धागा है निकलने का प्रोसेस वो आपके लिए बेस्ट रहेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले फिर घुमा करके आपको और यहाँ से आपको देखना है गाइज कि आपको जो निकलना का धागा का निकलने का जो प्रोसेस है वो कितना आसान तरीके से ये नीचे की तरफ जा रहा है, क्योंकि अगर ज़्यादा मात्रा में ये जाएंगे तो फिर आप समझ जाएंगे कि ये हमारा सिलाई करेंगे जो देगा वो भी प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि आप थोड़ा सा ढीला करेंगे तो फिर सिलाई करने में भी वो ज़्यादा मात्रा में निकलेंगे तो वो बाहर का जब सिलाई होता है वो आपके लिए वैसा प्रॉब्लम आएंगे गाइस। तो इसको थोड़ा सा टाइट करना है इसको बेबिन को, जिससे वो धागा निकलने में प्रॉब्लम ही ज़्यादा उसको टाइट करे ताकि वो धागा बाहर निकले ही ना। इसीलिए जब भी करे तो उसको मेंटेन में रख के करे ताकि आपका धागा जो है निकलने में प्रॉब्लम नहीं करेंगे। तो आप देख सकते हैं धागा पूरी अच्छी तरह से हमारा ये निकल रहा है, जो कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं करता है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा भी इसको इसको जोर नहीं देना है, वो आराम से अपने आप ये धागा निकलेंगे। तो समझ जाइएगा कि हमारा बेबिन पूरी तरह से सेटिंग हो चुका है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा गाइज आपका सिलाई करने में। तो अभी तक हमारे चैनल पे आप नए तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ये आपको कोई भी कमेंट हो सिलाई संबंधित हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए गाइज। आपको हम दिखाते हैं अभी जस्ट इसको सेटिंग करके गाइज। इसको सेटिंग करने के लिए जस्ट आपको ऐसे करके ये जो आप देख रहे हैं गाइज, ऐसे करके आपको सेटिंग करना है। जस्ट इसमें यहाँ पे लगा के यहाँ पे अटैच कर देना है गाइज।